अगर आपके पास vi vodafone idea का sim कार्ड है तो ये सेटिंग्स कर लो, फिर घर में भी चलेगा high speed net और network problem भी solve हो जाएगा और ping problem भी solve हो जाएगा और डाउनलोड speed भी बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी फ्रेंड्स, और इंस्टाग्राम और यूट्यूब बफर करना भी बंद कर देगा। तो वीडियो को अभी से एक लाइक कर लो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस फ्यूचर में भी देखने के लिए। तो आज के सेटिंग्स करने के लिए हम मोबाइल सेटिंग्स को ओपन कर लेंगे, फिर SIM cards and mobile data या फिर SIM cards and mobile network वाले ऑप्शन में जाकर हमारा vi vodafone idea का sim कार्ड सिलेक्ट कर लेंगे। फिर एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन ढूंढकर उसे ओपन कर लेंगे। फिर आपको आपका डिफ़ॉल्ट APN setting selected देखने को मिलेगा। तो अपने फ़ोन के हिसाब से प्लस आइकन या फिर क्रिएट न्यू APN का ऑप्शन ढूंढकर ओपन कर लेना। फिर आपको कुछ ऐसा फॉर्म देखने को मिलेगा जिसमें एम्प्टी वैल्यूज़ होंगी, तो आपको ये वैल्यूज़ मैं बताऊंगा वैसे ही फिलअप कर लेनी है। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले आप मेरे ये वाले वीडियो में जो सेटिंग्स बताई है वो जाकर करके आओ। बहुत ही छोटा सा वीडियो है, अभी के अभी करके आओ। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि वो सेटिंग्स के बिना आज के APN सेटिंग इतना इफेक्टिव नहीं होगा। अगर आप वो सेटिंग्स कर लोगे तो आज का APN सेटिंग आपके लाइफ टाइम तक चलेगा फ्रेंड्स। तो आज के APN settings में नेम में आपको लिख लेना है VI auto AI max net। आपको नेम में लिख लेना है VI auto V AI max net। VI का V capital, auto का A capital, AI का A capital, max का M capital और net का N capital. सो नेम में लिख लेना है VI auto AI max net, एकदम सेम टू सेम लिखना फ्रेंड्स, ध्यान से। फिर APN के अंदर आपको जाकर लिख लेना है WWW, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। नेम में आपको लिख लेना है WWW, APN में सॉरी आपको लिख लेना है WWW। फिर प्रॉक्सी में कुछ भी मत लिखो, यानी कि नॉट सेट रहने दो, और पोर्ट को भी नॉट सेट रहने दो। और यूज़र नेम के अंदर फ्रेंड्स आपको जो लिखना है उससे पहले आप मेरे ये वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लो फ्रेंड्स। इस पर अभी तो कोई भी वीडियो नहीं है, लेकिन जैसे ही उस पर 1000 सब्सक्राइबर होते हैं उस पर सिर्फ और सिर्फ APN रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगी फ्रेंड्स। सो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, अभी के अभी उस चैनल को सब्सक्राइब कराओ। तो यूज़र नेम के अंदर आपको लिख लेना है auto A I dot max net. User name में आपको लिख लेना है auto A I dot max net. इसमें ऑटो का ए कैपिटल रहेगा, ए आई का ए कैपिटल, मैक्स का एम कैपिटल और नेट का N capital. So user name में आपको लिख लेना है auto A I dot max net. फिर पासवर्ड को नॉट सेट रहने दो और सर्वर के अंदर फ्रेंड्स आपको जाकर लिख लेना है W W W dot my V I dot in. आपको सर्वर में लिख लेना है W W W dot my V I dot in, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ लिख लेना फ्रेंड्स। फिर एम एम एस सी को नॉट सेट रहने दो, एम एम एस प्रॉक्सी और एम एम एस पोर्ट को भी नॉट सेट छोड़ दो। एम सी सी और एम एन सी आपकी एरिया वाइज अलग वैल्यूज़ होती है फ्रेंड्स, तो क्या आपके एरिया में जो वैल्यूज़ होनी चाहिए आपकी वही वैल्यूज़ है, आप वो चेक कर सकते हो मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाकर, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आप उधर जाकर ऐसे थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करना या फिर आपको पिन मैसेज देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप इधर देख सकते हो नीचे एमसीसी और एमएन sim कार्ड पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप अपने sim कार्ड के हिसाब से क्या आपके एरिया में जो वैल्यू होनी चाहिए एमसीसी और एमएनसी की वो चेक कर सकते हो। और मैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर ऐसे ही अच्छे अच्छे यूज़फुल कंटेंट डालता रहता हूं, तो उसको भी ज्वाइन कर लेना। हो सके तो 1000 मेंबर करा दो फ्रेंड्स। और मेरे इंस्टाग्राम जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उधर भी मैं अच्छे अच्छे पोस्ट करता रहता हूं और यूज़फुल टेक रील्स डालता रहता हूं और इंटरेस्टिंग स्टोरीज भी डालता हूं, तो मुझे फॉलो ज़रूर से कर लेना। तो फ्रेंड्स ऑथेंटिकेशन टाइप के अंदर fourth option P A P PEP और C H A P CHAP select कर लेना। फिर ए पी एन टाइप के अंदर आपको जाकर लिख लेना है D E F A U L T default. A P N type के अंदर आपको लिख लेना है डिफ़ॉल्ट, सब कुछ स्मॉल में। फिर ए पी एन प्रोटोकॉल के अंदर third option I P V four slash I P V six select कर लो और ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल में भी third option I P V four slash I P V six select कर लो। फिर बियरर के अंदर फ्रेंड्स आपको अनस्पेसिफाइड पर टिक होगा तो आपको एल टी ई और अनस्पेसिफाइड दोनों को टिक लगाना है। अगर आपके फ़ोन में मल्टीपल बियरर यानी कि एक से ज़्यादा सिलेक्ट नहीं होते हैं तो सिर्फ और सिर्फ अनस्पेसिफाइड को सिलेक्ट करना, बाकी सब लोग अनस्पेसिफाइड और एल टी ई दोनों को सिलेक्ट करो और ए पी एन को सेव कर लो। फिर आपको सिलेक्शन हमने जो भी नया क्रिएट किया उस पर लाना है। अगर आपका ए पी एन सेव नहीं होता है या फिर सिलेक्ट, अगर आपको मेरे ये वाले वीडियो को जाकर देख लेना है जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाई चांस ये ए पी एन सेटिंग आपके एरिया और डिवाइस पे वर्क ना करे तो आपको मेरे चैनल पर आ जाना है। फिर इधर नीचे स्क्रॉल करके आपको मेरी vi playlist देखने को मिलेगी, उस पर क्लिक कर लेना है। फिर आपने मेरी नई वीडियोस तो देखी होंगी, लेकिन आप मेरे पुराने vi settings भी ट्राई कर सकते हो। क्या पता आपके एरिया और डिवाइस पे मेरी पुरानी सेटिंग्स अच्छे से वर्क करे और बहुत ही अच्छी internet देखने को मिले, तो आप मेरी पुरानी सेटिंग्स भी ट्राई कर लेना एक बार।